दोस्तों बॉलिवूड इंडस्टी में इन दिनों रिष्टे बनाना काफी ज़्यादा आम हो चुका है और इतना ही नई सितारे भी अपने रिष्टों को लेकर काफी ज़्यादा सुर्खियों में बने रहते हैं बता दे कि बॉलिवूड इंडस्टी में रिस्ते बनते रहते हैं और बिगड़ भी जाते हैं जिस वज़े से बॉलिवूड के सितारे अपने निची चीवन को लेकर हमेशा से ही चर्चा के बिशे बने रहते हैं लेकिन आज हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसी ही अबनेत्रियों के बारे में बताएंगे जो सूटिंग के दौरान ही फ्रेगनेंट हो गई थी जी हाँ तो चलिए इस इंट्रेस्टिंग वीडियो को सुरू करते हैं इसमें नमबर एक पर है काजो काजोल बॉलिवुट की जानी वानी अब नेत्रियों में से एक है काजोल ने वीर फिल्म में काम किया था और सूटिंग के दौरान ही उन्हें पता चला की वे प्रेगनेंट है लेकिन इसके बावजूद भी काजोल ने अपने काम पर कोई भी असर नहीं पढ़ने दिया और इस फिल्म को पूरा भी किया नमबर दो पर है एस औरे राय बच्चन जी हाँ एस औरे राय बच्चन ने हीरोई फिल्म में लीड रोल का किरदार निभाया और सूटिंग के दोरान ही उन्हें पता सिला कि वे प्रेगनेंट है जिसके बाद उन्होंने इस फिल्म के निर्देसक मदूर बंडारकर को बताया और इस फिल्म को छोड़ दिया बता दे कि इस फ्रून की बज़े से मदुर बंडारकर को काफी जाता नुक्षान जेलना पड़ा और कुछ दिनों की सूटिंग भी हो चुकी थी नमर तीन पर हैं स्री देवी स्री देवी बॉली वुड की जानी मानी अवनेत्री रह चुकी और आपको बता दी कि वह हमारे बीस नहीं है बता दी कि उन्होंने बोनी कपूर दोयर निर्मित फिल्म जुदाई में काम किया था और वह शूटिंग के दोरान ही प्रेंग्नेंट हो गई थी जी हाँ जिस बज़े से उन्होंने बोनी कपूर से फटापट साधी भी रचा ली थी साथी जल्दी जल्दी फिल्म की शूटिंग भी कर ली थी वहीं आपको बता दे कि फिल्म 28 परवरी 1997 में रिलीज हुई थी वहीं स्री देवी की बड़ी बेटी जानवी कपूर का जन्म 6 मार्च 1997 में हो गया था जी हाँ जूई चाबला वॉलिवुड के एक खूबसूरत और बेतनी अविनेत्रियों में सुमार थी लेकिन आपको बता दे कि फिल्म जंकार वीट्स में एक्टरिस ने प्रेगनेंट महीला का किरदान निभाया था लेकिन बहुत ही कम लोग इस बात को जानती कि वह उन दिनों असल में भी प्रेगनेंट थी जी हाँ उस वक्त एक्टरिस साथ महीने की प्रेगनेंसी थी आपको बता दे कि एक्टरिस की फिल्म जून 2003 में रिलीज हुई थी तो हही वह जुलाई 2003 में माँ बन गई थी नमबर पांच पे हैं जया बर्चन जी हाँ जया बर्चन ने 16 फिल्म में खाम किया था और इस फिल्म में अमिताब बच्चन भी नजर आये थे लेकिन सूटिंग के वक्त थी वह प्रेगनेंट हो गए थी और इसी वज़े से उनके शौर्ट जल्दी जल्दी ले लिये गए थे जिससे कि उन्हें बाद में परिस्तानी ना हो अमिताब बच्चन तो कई बार ये भी कहते हैं नजर आये कि शोले फिल्म में तीन बच्चन ने काम किया था क्योंकि एक तो वह एक खुत दूसरी जया बच्चन और तीसरा जया के गर्म में पल रहा बच्चा था दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही ये वीडियो आपको कैसी लगी हो हमें कॉमन्स वाक्स में जुरू बताया और आएसी वीडियो उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो पूरी देखने के लिए बहुत बहुत सुक्रिया